भारत में कोरोना मरीजों के ठीक होने की दर अमेरिका से 20 गुना बहतर अब तक 49,000 से जादा लोग डिस्चार्च पिछले 24 घंटों के अंदर देश में 2350 मरीज हुए ठीक पश्चिम मंगाल में अमफान साइकलोन की दस्तक उत्तर 24 परगना जिले में भारी बारिश उडिसा में 15 और पश्चिम मंगाल में 19 सेंडी आरिफ की टीमें तैनाग श्रमिक स्पेशल ट्रेनों के संचालन पर रेलवे ने बदला रोक अब प्रवासी मजदूरों की ट्रेन नहीं रोक सकती राज्य सरकारे कोरुणा वरीज मिलने पर पूरी तरह से बंद नहीं होगा दफ्तर स्वासमंत्वाले ने संस्थानों में कामकाज को लेकर जारी की नई गाइडलाइन्स बसों को लेकर योगी सरकार और प्र्यांका गांधी में खीशतान जारी कॉंग्रिस का आरोप बॉर्डर पर खड़ी बसों को नहीं मिल रही है एंट्री की जाज़ब महराश्ट में चौथे लॉपडाउन को लेकर नियम जारी राज में अब सिर्फ दो जोन रहेंगे रेड जोन और नॉन रेड जोन दिली सरकार से वियायत मिलने के बाद भी कुछ इलाकों में नहीं खुली दुकाने की गई दुकानों की ओर एन इविन नमबरिंग डामडोल है क्योंकि आप देए सकते हैं लोक है, बार खड़े हुए हैं अब इंखरदार कर नहीं है और ये चा रहे हैंकि जल से जल दुकाने खोली जाए क्योंकि उलकर जोनुकानों हो रहा है उसकी भरवाई जो है लोगडाउन खतम होने के बाद जो लोगडाउन है उसका जो नुक्सान है वो उगाने खोल के इस आए दिनको मिले क्योंकि अभी जो परिस्टेती है बहुत ही खराब श्रमिक स्पेशल ट्रेन्स से जाने के लिए मुंबाई के बांदरा टर्मिनस के पास पहुँचे सैकडो प्रवासी मशदूर सोशल डिस्टेंसिंग की उड़ी धजियां पुलिस न किया लाटी चार्ज श्री नगर में सुरक्षा बरो ने हुरियत नेता के बेटे समेट दो आतंकियों को किया धेर 15 घंटे चली मुट भेड में तीन जवान सक्मी यूपी के संभल में सपानेता और उनके पुत्र की गोली मार कर हत्या सामने आई हमलावरों की तस्वीरें पुलिस कर रही है जांच दुनिया भर में 48 लाग के पार पहुचे कोरोना के मामले करीब 3 लाख लोगों की हो चुकी है मौन अमेरिका सबसे ज़ादा प्रभावित